हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 18 नवंबर से लेकर 24 नवंबर तक की आपकी Tarot Readings हैं, tarotpredictions हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। Aries, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टेम्परेंस। टेम्परेंस का कार्ड कहीं पीस, सुकून को प्रायोरिटाइज करने की बात करता है, एक बैलेंस्ड मॉडरेट तरीके से चीज़ों को करने की बात करता है और साथ ही साथ different different ideas, different different चीज़ों को कंबाइन करके अपने डिज़ायर्ड आउटकम को भी अचीव करने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। कितनी बारी होता है ना, बड़े हैपहैजर्ड मैनर में चीज़ें हो रही होती हैं, हम बहुत सारी चीज़ें या तो एक साथ कर रहे होते हैं और इन द प्रोसेस हम किसी भी चीज़ पे फोकस नहीं कर पा रहे होते हैं, या फिर हम ओवर वर्क कर रहे होते हैं या ओवर फन मज़ा मस्ती कर रहे होते हैं। और जब भी, भी हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं, हम शायद अपने गोल को अगर अचीव कर भी लें, सही मायने में खुश नहीं रह पाते हैं, क्योंकि खुश रहने के लिए बैलेंस बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है और यही बैलेंस आप लाना चाह रहे हैं या फिर आ रहा है। और देखिए बैलेंस को मैं ये भी कह सकती हूँ कि एक तरीके से डिसिप्लिन आ रहा है। और कहीं you know इस वीक आप पीस, सुकून को प्रायोरिटाइज करते हुए दिख रहे हैं, या फिर पीछे किसी भी चीज़ को लेकर इश्यूज हो रहे थे, मसले हो रहे थे, वो किसी लेवल पे रिजॉल्व भी होते हुए दिख रहे हैं। ऑल इन ऑल ये वीक ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। क्या बात है एरीज, फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज की बात करता है। ये टुगेदरनेस की बात करता है, कंपेनियनशिप की बात करता है, फन मज़ा मस्ती की बात करता है, पॉजिटिव चेंजेस की बात करता है, सेलिब्रेशन की बात करता है। और कुछ इसी तरीके की एनर्जीज इस वीक आपके पर्सनल फ्रंट में रह रही हैं। या तो आप वेकेशन पे जा रहे हैं या फिर आप वेकेशन प्लान कर रहे हैं एंड इन द प्रोसेस आप अपने लव्ड वंस, क्लोज वंस या फिर जो भी लोग आपके पर्सनल फ्रेंड में हैं उनके साथ ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा बातचीत कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप का change of place, change of residence हो रहा है। अब देखिए ये किसी भी तरीके से हो सकता है। अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं या करना चाह रहे हैं तो भी चेंज ऑफ प्लेस होता है, हम अपना घर छोड़ के कहीं और जा रहे होते हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप नया घर खरीद रहे हैं, खरीदना चाह रहे हैं। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है किसी भी तरीके की छोटी या बड़ी सेलिब्रेशन इस वीक आपके पर्सनल फ्रेंड में रह रही है या फिर आप प्लान कर रहे हैं और इन द प्रोसेस एक एक्साइटमेंट, एंथुजियाज्म रह रहा है। तो फिर से कहूँगी पर्सनल फ्रंट काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है और प्रोफेशनल फ्रंट में भी चीज़ें रिजॉल्व होती हुई दिख रही हैं, आप कहीं अच्छा फील करते हुए दिख रहे हैं।
एंड Astrology से आप लोगों के लिए पाइसेस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue, indigo या फिर जो भी समुद्र के रंग होते हैं वो आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है लवर्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में रिलेशनशिप्स, यानी कि जो भी लोग आपके लिए काम करते हैं, आपके साथ काम करते हैं या बाकी के जो प्रोफेशनल्स हैं उन पे आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं या उनसे रिलेटेड एनर्जीज या चीज़ें ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं। और इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज, मसले भी रह सकते हैं, क्योंकि आप लोगों के लिए लवर्स का कार्ड रिवर्स है। और देखिए lovers is a very very positive card, तो कुछ भी ख़राब गलत नहीं होता हुआ दिख रहा है। लेकिन कभी-कभी होता है ना कि हमारा किसी कोवर्कर के साथ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो गया या फिर छोटा-मोटा आर्ग्यूमेंट हो गया। अगेन देखिए नेगेटिव सेंस में ख़राब आर्ग्यूमेंट नहीं रहता हुआ दिख रहा है। सिंपली उन्होंने कुछ कहा, हमारे साथ नहीं रेजोनेट किया, हमने कुछ कहा, उनके साथ नहीं रेजोनेट किया, उसकी वजह से जो छोटे-मोटे इश्यूज़ हो सकते हैं या फिर एक गैप आ सकता है, उस तरीके की एनर्जीज इस वीक रह सकती हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई डिसीजन, कोई चॉइस आप लेना चाह रहे हैं, थोड़ा सा आप कंफ्यूज हो रहे हैं या फिर इतना आसान नहीं हो रहा है, आपके मन में चल रहा है कि आप दिल की सुने या दिमाग की सुने, और हार्ट और माइंड के बीच में एक दुविधा, एक कॉन्फ्लिक्ट रहती हुई दिख रही है। जब भी, भी लवर्स का कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ, मेक श्योर आप वही डिसीजन, वही चॉइस लें जो आपका दिल कहता है। हालांकि ये प्रोफेशनल फ्रंट का कार्ड है तो लॉजिक को ज़्यादा अहमियत देनी चाहिए, लेकिन जब लवर्स का कार्ड आए तो दिल की बात ज़्यादा सुननी चाहिए। एंड ओवरऑल के लिए जो भी चीज़ आप वाकई में एंजॉय करते हैं, जिस भी चीज़ के लिए आप बहुत पैशनेट हैं, आप उसको परस्यू करना चाह रहे हैं, लेकिन छोटे-मोटे इश्यूज, मसले रह सकते हैं। ऑल इन ऑल गलत या ख़राब कुछ भी नहीं होता हुआ दिख रहा है, पर जो भी चीज़ें मैंने बोली उसी से रिलेटेड फिर से छोटे-मोटे इश्यूज रह सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि बहुत ही गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज रह सकती हैं। कोई चीज़ आपको चाहिए, आपको मिल रही है, आपकी किसी लव्ड वन, क्लोज वंस को पर्सनल फ्रंट में चाहिए, आप दे रहे हैं। अब देखिए ये कोई भी चीज़ हो सकती है, कुछ के लिए मनी हो सकता है, पैसा हो सकता है, कुछ के लिए मेंटल इमोशनल सपोर्ट हो सकती है। अगेन जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा कोई भी चीज़ हो सकती है। एंड ओवरऑल के लिए कुछ Taurus के लिए ये भी हो सकता है कि इस वीक आप सेवा कर रहे हैं, आप चैरिटी कर रहे हैं, या फिर जिसको भी आपके पर्सनल फ्रंट में किसी भी तरीके की हेल्प सपोर्ट की ज़रूरत है, फिर से फाइनेंशियल, इमोशनल, मेंटल, आप वो बहुत जनरसली देते हुए दिख रहे हैं। तो जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ, अगर आप गिविंग वाली एनर्जीज़ में हैं, मेक श्योर आप बहुत ही बैलेंस तरीके से चीज़ें दें, और अगर आप रिसीविंग वाली एनर्जीज़ में हैं तो भी एक बैलेंस ज़रूर मेंटेन करें, क्योंकि जब भी भी इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड एक बैलेंस बिगड़ता है तभी लाइफ में इश्यूज़ और मसले भी होते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए प्लूटो का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of yellow and orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए the empress का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि इस वीक जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है, जो भी आप कर रहे हैं, एक कंफर्ट रह सकता है, एक बहुत लग्जरी आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए जनरल रीडिंग है तो मैं स्पेसिफिकली नहीं मेंशन कर पाऊंगी, बट ऑल इन ऑल बहुत एक ब्यूटीफुल एनर्जीज आप महसूस कर सकते हैं। आपके आसपास ब्यूटीफुल चीज़ें रह सकती हैं, ब्यूटीफुल एनवायरनमेंट, ब्यूटीफुल एम्बियंस रह सकता है। और पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप बहुत एफर्ट कर रहे थे, मेहनत कर रहे थे, तो उसका एक पॉजिटिव आउटकम आपको इस वीक मिल सकता है। तो all in all professional front से रिलेटेड ये वीक काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि एम्प्रेस मदरली एनर्जीज़ को भी रिप्रेजेंट करती हैं। तो कोई इंसान जिनकी बड़ी एक अगेन मदरली एनर्जीज़ हैं, लविंग, केयरिंग, नर्चरिंग है, उनके साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शन, बातचीत हो सकती है, या फिर उनकी तरफ से एक सपोर्टिव कोऑपरेटिव एनर्जीज रह सकती हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड है। तो देखिए प्रोफेशनल फ्रंट का एकदम से कॉन्ट्रास्ट पर्सनल फ्रंट रहता हुआ दिख रहा है। छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह सकते हैं, लेकिन जो भी इश्यूज मसले हैं अगर आप पॉज करके इनको एनालाइज करेंगे तो आपको रियलाइज़ होगा कि इश्यूज मसले शायद इतने बड़े नहीं हैं। इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है, बाकी लोगों की अगर मैं बात करूं या मैं ओवरऑल you know 80% या 85% लोगों की बात करूं, तो जो भी चीज़ को लेकर आप परेशान हो रहे हैं, परेशानी का रीज़न एक्सटर्नल फ्रंट में चीज़ नहीं रहती हुई दिख रही है, लेकिन उसको लेकर जो आप ओवर थिंक कर रहे हैं, जो एक नेगेटिव थॉट प्रोसेस रह रहा है, उसकी वजह से ज़्यादा you know आप परेशान होते हुए दिख रहे हैं। क्योंकि देखिए most of the times external front में कोई भी चीज़ जब हमारे हिसाब से नहीं हो रही होती है, उसको लेकर हम एक वर्स्ट आउटकम अपने माइंड में सोचना शुरू कर देते हैं, उसको हम एनर्जी देना शुरू कर देते हैं और हम ओवर थिंक करते हैं, नेगेटिव एनर्जी में जाते हैं और फिर हम परेशान होते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि पर्सनल फ्रंट आपका इस वीक बेहतर हो, आपने सिंपली और सिंपली अपनी सेल्फ टॉक को ऑब्जर्व करना है। जैसे ही आपको लगे कि जो भी चीज़ आपके हिसाब से एक्सटर्नल फ्रंट में नहीं हो रही है, उसको लेकर आप नेगेटिव सोच रहे हैं या फिर नेगेटिव थॉट्स आपके माइंड में क्रिएट हो रहे हैं, और जैसे ही आप इस चीज़ को रियलाइज़ करेंगे और अपने इस थॉट को रिकॉल कैंसिल करेंगे, डिलीट करेंगे और उसकी जगह पे एक पॉजिटिव थॉट क्रिएट करेंगे, तो आप देखेंगे कि ये वीक आपके लिए बेहतर जा रहा है। इस वीक की एनर्जीज़ को आप चेंज कर पा रहे हैं। तो all in all self talk positive रखें और simply by you know correcting your self talk आप इस वीक को बेहतर कर पाएंगे। क्योंकि फिर से जो भी इश्यूज मसले हैं उनका रूट कॉज आपकी ओवर थिंकिंग, आपकी नेगेटिव थिंकिंग, आपका जो एक you know worst outcome अपने माइंड में विजुअलाइज करना और उसको एनर्जी देना ही रहता हुआ दिख रहा है। इसको चेक किया, इस वीक को भी बेहतर कर पाएंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए नेपच्यून का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, ब्लू, वो आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है स्ट्रेंथ रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही एक गुस्सा, एक फ्रस्ट्रेशन, एक इरिटेशन आप महसूस कर सकते हैं। और बहुत सारे चांसेस हैं कैंसेरियंस की काफ़ी टाइम से ये गुस्सा, ये फ्रस्ट्रेशन आप महसूस कर रहे थे, लेकिन आप बड़े ही सब्र से, बहुत ही लविंगली, कंपैशनेटली चीज़ों को डील कर रहे थे, यानी कि इस गुस्से को अपने ऊपर हावी नहीं होने दे रहे थे। और इस वीक आपका सब्र का बांध टूट रहा है, इस गुस्से को आप नहीं कंटेन कर पा रहे हैं और ये गुस्सा आपके ऊपर हावी हो रहा है। और देखिए, जब भी, भी हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं, हम परेशान होते हैं, not because कि एक्सटर्नल फ्रंट में कोई चीज़ ठीक नहीं रह रही है, जस्ट because कि हम अपने गुस्से को या फिर इन एनर्जीज़ को अपने ऊपर हावी होने दे रहे हैं। और छोटे-मोटे चैलेंजेस भी इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकते हैं, जिसकी वजह से भी गुस्सा, फ्रस्ट्रेशन आपको रह सकता है। और जब भी, भी ये कार्ड आता है, मैं यही कहती हूँ कि हम सब के अंदर एक इनर स्ट्रेंथ है। इनफैक्ट देखिए, ये कार्ड जो भी इनर स्ट्रेंथ हम सब के अंदर होती है उसको रिमाइंड करा रहा होता है। और ये कार्ड यही मैसेज देता है कि अगर इनर स्ट्रेंथ को आपने यूटिलाइज़ किया तो जो भी इश्यूज़, मसले हैं, बहुत आसानी से आप इनको डील भी कर लेंगे और इनके ऊपर आपकी जीत भी होगी। तो विक्ट्री डेफिनेटली मिलेगी, लेकिन उसके लिए एक ही शर्त है, अपनी इनर स्ट्रेंथ को आपने यूटिलाइज़ करना है। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक ज़रूर रखें।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सेवन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। ये कार्ड थोड़ा सा पॉज लेके चीज़ों को अच्छे से समझने की बात करता है। जो भी आप अपने पर्सनल फ्रंट में चाहते हैं उसी से रिलेटेड जो भी नेक्स्ट स्टेप्स हैं उनके लिए एक प्लानिंग करने की बात करता है। उनके लिए थोड़ा सा एक you know चीज़ों को सोचने की बात करता है और कुछ ऐसा ही आपके पर्सनल फ्रंट में भी रह रहा है। यानी कि कोई बहुत ग्रेट एक्टिविटी नहीं हो रही है, बहुत किसी चीज़ में आप पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। इनफैक्ट फिर से मैं कहूँगी आप थोड़ा सा पॉज करके चीज़ों को अच्छे से समझना चाह रहे हैं, अपना नेक्स्ट कोर्स ऑफ एक्शन आप डिसाइड करना चाह रहे हैं, या फिर अदरवाइज़ भी हो सकता है कोई डिसीजन, कोई चॉइस आपको लेनी है और उसके बारे में आप सोच रहे हैं। थोड़ा आप चीज़ों को एनालाइज कर रहे हैं, थोड़ा सा आप चीज़ों को और ज़्यादा समझना चाह रहे हैं। All in all personal front ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। एंड प्रोफेशनल फ्रंट में अगर आपने जो भी गुस्सा और फ्रस्ट्रेशन वाली एनर्जीज़ हैं उनके ऊपर अपने उनको अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया तो प्रोफेशनल फ्रंट को भी आप ठीक कर पाएंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए स्कॉर्पियो साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट, मोटिवेशन मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है। आप रूटीन वर्क को फॉलो कर रहे हैं और रूटीन वर्क में ही बहुत खुश रहते हुए दिख रहे हैं। आप किसी भी तरीके का चांस, रिस्क नहीं लेना चाह रहे हैं। बहुत ही सेफ सिक्योर होके आप हर चीज़ को डील कर रहे हैं। देखिए, ऐसी एनर्जीज़ में रहना बहुत अच्छी बात है, लेकिन जब तक हम कैलकुलेटेड रिस्क नहीं लाइफ में लेते हैं तब तक वो एक ग्रोथ प्रोग्रेस भी हम नहीं पा पाते हैं। तो अगर आपको भी इसी तरीके की एनर्जीज़ लगें, ज़रूर खुद को चेक करके करेक्ट करें। कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी आए सिर्फ इसलिए आप उसको ना कंसिडर करें क्योंकि आप रिस्क नहीं लेना चाह रहे हैं। फिर से देखिए, अगर हम बिना सोचे समझे रिस्क लेते हैं हम परेशान होते हैं, लेकिन जब हम कैलकुलेटेड रिस्क लेते हैं तो ग्रोथ और प्रोग्रेस भी तभी हम अपनी लाइफ में ला पाते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। दूसरी बात, मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान से इस्तेमाल करें, ध्यान से you know use करें, क्योंकि पेंटिकल्स का कार्ड रिवर्स है तो इनसे रिलेटेड इश्यूज मसले रह सकते हैं।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सन रिवर्स का कार्ड है। Sun is very very positive card in tarot. ये कहीं ग्रोथ, प्रोग्रेस, हैप्पीनेस, जॉय की बात करता है, क्योंकि आप लोगों के लिए इस वीक ये कार्ड मिसिंग है। तो फिर से मैं कहूँगी हैप्पीनेस रह सकती है, जॉय रह सकती है, बहुत एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट भी रह सकती है, लेकिन साथ ही साथ एक मिसिंग फीलिंग भी आप महसूस कर सकते हैं। एंड कुछ के लिए हो सकता है कि नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, नहीं हो रही है, बट अगर हम ब्रॉडर लेवल के लिए देखें तो आप खुश, हैप्पी रहते हुए दिख रहे हैं, या फिर ऐसे सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस रह रहे हैं जो एक हैप्पीनेस आपकी लाइफ में लेकर आ रहे हैं, लेकिन किसी भी रीज़न की वजह से हो सकता है आप उनको उस तरीके से नहीं इंजॉय कर पा रहे हैं। और ये मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि ये कार्ड रिवर्स है। अगर थोड़ा सा भी आप पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड के साथ चीज़ों को डील करेंगे, आप ओपन माइंड से चीज़ों को देखेंगे, तो आप देख पाएंगे कि एक्सटर्नल फ्रंट में अच्छी चीज़ें हो रही हैं जो कि एक हैप्पीनेस, जॉय आपको दे सकती हैं या फिर दे रही हैं, लेकिन आप शायद उस तरीके से चीज़ों को नहीं देख पा रहे हैं या नहीं देख रहे हैं। तो all in all personal front बहुत अच्छा जाता हुआ दिख रहा है और अच्छा जा सकता है अगर आप पॉजिटिविटी के साथ उन चीज़ों को देखें। And in fact professional front भी बहुत अच्छा जा सकता है अगर आप टू मच सेफ सिक्योर होकर चीज़ों को ना डील करें, आप कैलकुलेटेड रिस्क लेने के लिए रेडी रहें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Gemini साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द चैरियट। द चैरियट का कार्ड कहीं सक्सेस की बात करता है, विक्ट्री की बात करता है, मूवमेंट की बात करता है, शिफ्ट की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। पीछे किसी भी चीज़ को लेकर आप एफर्ट कर रहे थे, मेहनत कर रहे थे, इस वीक आपको एक पॉजिटिव आउटकम मिल सकता है, या फिर जो भी आपका गोल है, मकसद है, आप उसके लिए बहुत ही कॉन्फिडेंटली, बहुत ही असर्टिवली एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं और आपको ऐसा लग सकता है कि आप विक्ट्री और सक्सेस के बहुत नज़दीक हैं। कुछ के लिए लिटरली विक्ट्री, सक्सेस आपको इस वीक मिल रही है। एंड कुछ के लिए ये भी हो सकता है पीछे आप किसी भी चीज़ में अटका हुआ महसूस कर रहे थे, आपको लग रहा था चीज़ें रुक गई हैं, कहीं मूवमेंट नहीं हो रही है, तो एक मूवमेंट भी इस वीक रह रही है। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं। <clears throat> All in all professional front काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एस ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि थोड़ा सा इमोशनली आप लो फील कर रहे हैं या फिर किसी खास चीज़ को लेकर या ओवरऑल ही ज़्यादा इमोशनल सेंटिमेंटल होते हुए दिख रहे हैं।
एंड एसेस कहीं नई बिगनिंग को भी रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि ये कार्ड रिवर्स है। कुछ के लिए हो सकता है कि एक नई बिगनिंग आप करना चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड इश्यूज मसले हो रहे हैं। और देखिए ये सब के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कोई खास लव्ड वन है, उनकी तरफ से वो एक प्यार, केयर, अफेक्शन आपको नहीं मिल रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप ओवर ही लविंग, केयरिंग अपने किसी लव्ड वन के लिए रह रहे हैं। और फिर से देखिए, जैसे कि अभी मैंने आपको कहा, या तो कोई नई चीज़ शुरू करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, उसी से रिलेटेड चैलेंजेस हैं, या कोई चीज़ किसी लेवल पे एंड हो रही है। क्योंकि ये वीकली रीडिंग है, बहुत ही छोटे मोटे लेवल पे कोई भी चीज़ you know and हो सकती है। एंड अगर थोड़ा सा भी आप खुद को इमोशनली you know strong रखते हैं, आप थोड़ा सा मेंटली स्ट्रांग रखते हैं, तो पर्सनल फ्रंट में चीज़ों को आप बेहतर कर पाएंगे। कहीं अपनी इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स को बैलेंस तरीके से आप रखते हैं, या फिर मैं कहूँगी आप हार्ट और माइंड का बैलेंस रखते हैं, तो भी आप पर्सनल फ्रंट में चीज़ों को बेहतर कर पाएंगे। नहीं तो फिर थोड़ा सा आप परेशान हो सकते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मरकुरी का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए आप लोगों के लिए देखिए कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पेज ऑफ कप्स रिवर्स। और ये कार्ड कहता है या तो इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आपकी बहुत ही इमेच्योर एनर्जीज रह रही हैं, या फिर कोई इंसान है आपके प्रोफेशनल फ्रंट में जो बहुत इमेच्योर तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं। अब देखिए कोई और है तो बियॉन्ड द पॉइंट आप कुछ नहीं कर सकते हैं, लेकिन खुद के लिए अगर आपको लगे कि आप मैच्योरिटी से चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं, छोटी छोटी सी बात में आप इमोशनल हो रहे हैं, सेंटिमेंटल हो रहे हैं या सेंसिटिव हो रहे हैं और छोटी-छोटी सी बातें आपको हर्ट कर रही हैं, तो ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें। इस वीक प्रोफेशनल फ्रंट में जितना आप इमोशनली स्ट्रांग रह के चीज़ों को डील करेंगे, उतना ही इस वीक को आप बेहतर करेंगे। एंड देखिए इमेच्योरिटी किसी भी चीज़ को लेकर हो सकती है, लेकिन इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट को लेकर ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। कितनी बारी होता है ना, हमें लगता है कि हमें वो अटेंशन नहीं मिली, वो हमें एक अप्रिसिएशन नहीं मिला, और पेजेस कहीं you know ज़्यादा एक अटेंशन सीकिंग वाली एनर्जीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं। तो इस तरीके की भी एनर्जीज़ रह सकती हैं। इसको लेकर भी आप थोड़ा सा हर्ट हो सकते हैं। Hurt is actually not the right word, but yes emotionally low feel कर सकते हैं। एंड कोई भी बड़ा डिसीजन, कोई भी बड़ी चॉइस इस वीक स्पेसिफिकली आपको प्रोफेशनल फ्रंट में लेना है, ज़रूर किसी एक्सपीरियंशियल इंसान से बात कर लें। किसी news, message, email, phone call का वेट कर रहे हैं, या तो वो डिले हो सकता है या फिर हो सकता है कि इस वीक आपको ना मिले।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द मून का कार्ड है। द मून कहीं कंफ्यूजन की बात करता है, द मून कहीं फियर की बात करता है, इनसिक्योरिटी की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक पर्सनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए रीज़न, सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सब वर्गोस के लिए डिफर करेंगे, बट येस you know एक मन में डर सा रह सकता है और जो भी आप कर रहे हैं कहीं एक क्लैरिटी नहीं रहती हुई दिख रही है। और जब भी, भी मून का कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि हो सकता है कि आप एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में हैं जिसकी वजह से आप ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे हैं, या फिर आपका माइंड बहुत एक नेगेटिव बिलीफ सिस्टम्स या जो भी इस तरीके की एनर्जीज होती हैं उन पे फोकस कर रहा है। तो इस वीक स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में, इनफैक्ट मैं कहूँगी प्रोफेशनल फ्रंट में भी, जो भी आपका माइंड आपको कह रहा है हर थॉट को आप ट्रस्ट ना करें। इनफैक्ट देखिए ये तो हमें हमेशा ही करना चाहिए। थोड़ा सा जो हमारी सेल्फ टॉक हो रही होती है, जो भी हमारे मन में थॉट्स आ रहे होते हैं उनको चेक करके करेक्ट करना चाहिए, क्योंकि 99% जो भी इश्यूज प्रॉब्लम्स होती हैं वो एक्सटर्नल किसी चीज़ की वजह से नहीं होती हैं। जो भी एक्सटर्नल फ्रंट में हो रहा है उसको लेकर जो हमारा माइंड एक नेगेटिव एनर्जी क्रिएट करता है, नेगेटिव एक आउटकम सोचने लगता है, उसको बिलीव करता है, वो होता है। और अगर हम इस चीज़ को चेक करके करेक्ट कर लें तो यकीन मानिए हम अपनी लाइफ को बहुत ईजी कर लेंगे। तो पर्सनल फ्रंट में और प्रोफेशनल फ्रंट में भी आपने अपने माइंड के हर थॉट को ट्रस्ट नहीं करना है, हर थॉट को लिटरली नहीं लेना है, थोड़ा सा पॉज करके चीज़ों को समझना है कि ये वाकई में रियलिटी है या आपका माइंड आपको एक कहानी बना के दे रहा है। और अगर आपको लगे कि भाई रियलिटी है तो भी आपने परेशान नहीं होना है, कैसे आप उसको सॉल्व कर सकते हैं आपने उस पर फोकस करना है। और जैसे ही आपको पता लगेगा, अगर जैसे ही आपको पता लगता है कि भाई ये रियलिटी नहीं है, जो भी थॉट्स, जो भी फीलिंग्स, जो भी इमोशंस आपके मन में आ रही हैं ये सिर्फ और सिर्फ आपके माइंड की स्टोरी है, तो अपने आप ही आप बेटर फील करेंगे। तो इस चीज़ का ज़रूर इस वीक ख्याल रखें, ऐसा करेंगे तो ये वीक आपका ठीक रहेगा। एंड Astrology से आप लोगों के लिए वीनस का कार्ड है और इस कार्ड के हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए आप लोगों के लिए देखिए ये कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सिक्स ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में लव, केयर, कनेक्शंस, रिलेशनशिप्स आपके लिए काफ़ी अहम रह रहे हैं। या तो किसी पास्ट इंसान से आप कनेक्ट करना चाह रहे हैं, कर रहे हैं, या फिर पास्ट का कोई इंसान आपकी करंट लाइफ में आ रहा है और कहीं you know इन सब चीज़ों को लेकर आप काफ़ी इमोशनल सेंटिमेंटल भी होते हुए दिख रहे हैं। मैंने यहाँ पर पास्ट के किसी इंसान के आने की या आपके किसी पास्ट के इंसान पे फोकस करने की बात करी है, लेकिन पास्ट की सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस।
इवेंट भी हो सकते हैं। अगेन जिस पे या तो आप फोकस कर रहे हैं उसी से रिलेटेड करंट लाइफ में कुछ हो रहा है। ऑल इन ऑल फिर से मैं कहूँगी कि इमोशनल होते हुए, सेंटिमेंट होते हुए दिख रहे हैं। कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ें इतनी अहम नहीं रह रही हैं। अब देखिए, मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ कि आपको कोई मॉनेटरी गेन नहीं हो रहा है, फ़ायदा नहीं हो रहा है। हो सकता है हो, हो सकता है ना हो, लेकिन जो सोर्स ऑफ हैप्पीनेस है इस वीक वो कनेक्शन से, रिलेशनशिप से, लव केयर से आती हुई दिख रही है। जब हम कोई काम करते हैं हमें एक सेटिस्फेक्शन होती है, उससे कहीं एक हैप्पीनेस ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टू ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि बहुत ज़्यादा up and down, in and out चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं। ना तो पूरी तरीके से आप कोई काम कर पा रहे हैं, ना वो हो पा रहा है, ना आप पूरी तरीके से किसी चीज़ में इन्वॉल्व हो रहे हैं और ना ही आप you know उसको कम्प्लीटली छोड़ पा रहे हैं। एंड कुछ के लिए हो सकता है कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेनी है, नहीं ले पा रहे हैं। एक मन कुछ और कहता है, दूसरा मन कुछ और कहता है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप एक से ज़्यादा चीज़ों में इन्वॉल्व हैं और सबको एक साथ करना चाह रहे हैं, सबको एक साथ लेकर आगे बढ़ना चाह रहे हैं, लेकिन आपके लिए काफ़ी टफ हो रहा है, आप बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं। तो अगेन देखिए, two of pentacles is not a negative card, ये एक न्यूट्रल कार्ड है और कहीं इन्हीं इसी तरीके की एनर्जीज़ को रिप्रेजेंट करता है। तो जितना कोशिश करके आप इन चीज़ों को बैलेंस कर पाते हैं, इनफैक्ट मैं कहूँगी कि आप थोड़ा सा इस वीक चीज़ों को ज़रूर प्रायोरिटाइज़ करें, हर चीज़ को एक साथ ना करने की कोशिश करें, नहीं तो फिर आप परेशान होंगे और कोई मेजर रीज़न नहीं होगा इस परेशानी का। सिर्फ you know reason यही होगा कि आपने बहुत सारी चीज़ें एक साथ ले ली हैं, या फिर आप डिसीजन चॉइस नहीं ले पा रहे हैं, या फिर आप एक चीज़ पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं, या आप एक चीज़ को लेकर पूरी तरीके से कमिटेड नहीं हैं, कभी आप करते हैं कभी आप नहीं करते हैं। तो इन चीज़ों को अगर आप चेक करेंगे ये वीक आपका बेहतर जाएगा, और अगर आपने नहीं किया तो by the end of the week आप थोड़ा सा एग्जॉस्ट हो सकते हैं, परेशान हो सकते हैं। आपको ऐसे लग सकता है कि भाई कुछ भी ना ढंग से नहीं हुआ, इससे और बेहतर हम कर सकते थे अगर हमने चीज़ों को प्रायोरिटाइज करा होता तो। तो ये रहा आपका पर्सनल फ्रंट। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Taurus साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of green and yellow इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है जजमेंट रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट पे आप थोड़ा सा अटका हुआ, थोड़ा सा स्टक महसूस कर सकते हैं। अब देखिए इन्हीं एनर्जीज़ के लिए सब के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन इस कार्ड के हिसाब से कोई चीज़ एंड करके एक नई बिगनिंग या तो आप करना चाह रहे हैं या फिर हो रही है, और इसी से ही रिलेटेड इश्यूज, मसले या फिर थोड़ा सा अटका हुआ आप महसूस कर सकते हैं। और अगर आप भी ऐसा पाएँ तो कैसे you know पुरानी चीज़ें जो आपको सर्व नहीं कर रही हैं आप उनको let go करें, कैसे एक फ्रेश स्टार्ट करें, नई चीज़ों के लिए एक्सेप्टेंस लाएँ, इस पे आप फोकस करेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेहतर कर पाएंगे। Otherwise judgement is not a negative card, ये एक पॉजिटिव कार्ड है। और कहीं फिर से मैं कहूँगी एंडिंग बिगनिंग की बात करता है, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम्स पुरानी चीज़ों के साथ हमारा एक अटैचमेंट हो जाता है या फिर कंफर्ट जोन हो जाता है, हम उनको छोड़ना नहीं चाहते हैं और नई चीज़ों को लेकर हम इतने श्योर नहीं होते हैं। क्योंकि देखिए एक नई चीज़ों को लेकर डाउट तो मैं नहीं कहूँगी, लेकिन ये अनसर्टेनिटी तो रहती है क्योंकि हमें पता ही नहीं है कि वो कैसी रहेंगी। तो इसलिए कहीं नई चीज़ों को लेकर हम थोड़े से रिलक्टेंट होते हैं और पुरानी चीज़ें भले ही हमें सर्व ना कर रही हों, हम उनको लेकर बड़े कंफर्टेबल हो जाते हैं। और जब हम इस चीज़ को समझ लेते हैं कि ये जो एंडिंग बिगनिंग होती है ये ही आ, हमें ग्रोथ और प्रोग्रेस की तरफ लेकर जाएगी और ये पार्ट एंड पार्सल है, हम अपनी लाइफ में चीज़ों को आसान करते हैं। क्योंकि ये वीकली रीडिंग है, बहुत ही छोटे मोटे लेवल पे यही एंडिंग बिगनिंग फ्रेश स्टार्ट रहेगी। बट जितना अगेन मैं कहूँगी आप इस चीज़ को समझेंगे इस वीक, उतना ही इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे। डिसीजन चॉइस लेना पड़े तो डिले ना करें एंड uh, थोड़ा सा क्रिटिकल जजमेंटल या तो आप खुद को लेकर या किसी कुलीग कोवर्कर को लेकर हो रहे हैं या कोई कुलीग कोवर्कर आपको लेकर क्रिटिकल और जजमेंटल हो सकते हैं। अब देखिए दूसरा हो रहा है तो बियॉन्ड द पॉइंट आप कुछ कर नहीं सकते हैं। आप उनकी किसी भी बात से खुद को इफेक्ट ना होने दें, इमोशनली मेंटली स्ट्रांग रहें और अगर आप खुद ऐसी एनर्जीज में हैं तो ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। पेजेस Tarot में कहीं इमेच्योर एनर्जीज को रिप्रेजेंट करते हैं, बहुत ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड कम्युनिकेशन को रिप्रेजेंट करते हैं और पर्सनल फ्रंट में कुछ इस तरीके की एनर्जीज रह सकती हैं। या तो ये आपकी एनर्जीज हैं जहाँ पे आप बहुत ही एक बोलते हैं ना कटु वचन, तीखी आवाज़ में या तीखी कम्युनिकेशन अपने किसी खास लव्ड वन या ओवरऑल लव्ड वंस के साथ रख रहे हैं, या फिर कोई इंसान है आपके पर्सनल फ्रेंड में जो काफ़ी ब्लंट तरीके से और बहुत ही सरकास्टिक या टॉन्टिंग वे में आपसे बात कर रहे हैं। एंड uh, फिर से या तो आप इमेच्योरिटी से चीज़ों को डील कर रहे हैं या फिर कोई इंसान है जो बहुत ही इमेच्योर रह रहे हैं और इन्हीं चीज़ों की वजह से एक इरिटेशन, एक फ्रस्ट्रेशन आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए ये किसी और की हैं तो फिर से मैं पर्सनल फ्रेंड में भी आपको यही कहूँगी, आपने कोशिश करनी है कि आप उनकी बातों से इफ़ेक्ट ना हो, आपने अपनी वाइब्रेशंस, अपनी एनर्जीज, अपनी फ्रीक्वेंसीज को हाई रख, फ्रीक्वेंसी को हाई रखना है, इमोशनली खुद को स्ट्रांग रख, बनाना है। और अगर ये आपकी एनर्जीज़ हैं तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें।
किसी मैसेज, ईमेल, फ़ोन कॉल का वेट कर रहे हैं तो वो डिले हो सकता है और अगर मिल भी गया तो थोड़ा सा आपको इरिटेट और फ्रस्ट्रेट कर सकता है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Cancer साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। डेज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सेवन ऑफ वॉन्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में छोटे मोटे चैलेंजेस, छोटे मोटे इश्यूज रह सकते हैं, यानी कि जो भी काम आप कर रहे हैं आपको एक स्मूथ गोइंग नहीं मिलती हुई दिख रही है, कुछ अड़चने, कुछ रुकावटें रह सकती हैं। तो जहां एक तरफ ये कार्ड रुकावटें, अड़चनों, चैलेंजेस की बात करता है, वहीं दूसरी तरफ ये कार्ड सक्सेस, विक्ट्री की भी बात करता है, क्योंकि ये कार्ड कहता है कि जो भी आप पाना चाहते हैं उसके लिए आपको एक्स्ट्रा एफर्ट लेना पड़ेगा, एक्स्ट्रा इनिशिएटिव लेना पड़ेगा, उसके लिए आपको थोड़ी सी एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़ेगी। और अगर आपने इस तरीके की एनर्जीज रही, आप घबराए नहीं, डरे नहीं, will power, determination के साथ आपने चीज़ों को डील किया, by the end of the week आप बहुत बहुत अच्छा फील करेंगे, क्योंकि विक्ट्री, सक्सेस या तो आपको मिलेगा या फिर आपको ऐसा लगेगा कि यस, इस चीज़ को अब आप अचीव कर लेंगे, ये जो इशू मसला था इसको आपने ओवरकम किया, तो एक बहुत एक जो अचीवमेंट वाली फीलिंग आती है वो आप महसूस करेंगे। <clears throat> एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेन ऑफ कप्स का कार्ड है, बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है। ये कहीं किसी भी तरीके की सेलिब्रेशन की बात करता है, कुछ के लिए छोटी मोटी हो सकती है, कुछ के लिए बड़ी हो सकती है। एंड कहीं you know family के साथ टाइम स्पेंड करने की बात करता है या फैमिली की तरफ से एक सपोर्टिव एनर्जीज होने की बात करता है। इनफैक्ट मैं फैमिली नहीं कहूँगी, जो भी आपके लव्ड वंस हैं, क्लोज वंस हैं, या तो आप ज़्यादा उनके साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग हो रही है, या फिर कोई सेलिब्रेशन, कोई गेट टुगेदर प्लान कर रहे हैं और बहुत एक happiness, joy, satisfaction, togetherness, companionship इस वीक पर्सनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही है। सबके लिए डिफरेंट रीजंस, डिफरेंट सोर्सेज रहेंगे, लेकिन लव्ड वंस, क्लोज वंस की तरफ से या फिर उनकी वजह से ज़्यादा रहती हुई दिख रही है, क्योंकि मुझे ऐसे लगता है कि फैमिली सिर्फ आपके you know जो रिलेटिव्स होते हैं या फिर आपके जो पेरेंट्स होते हैं, सिबलिंग्स होते हैं, वो नहीं होते हैं। जो भी आपके लव्ड वंस होते हैं, क्लोज वंस होते हैं, जिनके साथ बड़ा आप कंफर्टेबल फील करते हैं, वो भी आपकी फैमिली होते हैं। एक कोटेशन भी है ना, friends are the family we choose. तो यहाँ पे मैं फ्रेंड्स बोल रही हूँ, कोई भी आपके लव्ड वंस, क्लोज वंस हो सकते हैं। अगेन जिनके साथ आप ज़्यादा इंटरेक्ट कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग रह रही है, कोई सेलिब्रेशन हो रही है, कोई सेलिब्रेशन आप प्लान कर रहे हैं।
All in all personal front काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए कैप्रिकॉन साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द हेरोफेंट और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप बहुत सेफ सिक्योर होके चीज़ों को करना चाह रहे हैं। आप किसी भी तरीके का रिस्क नहीं ले रहे हैं, नहीं लेना चाह रहे हैं। और इनफैक्ट कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि एक स्टेबिलिटी सिक्योरिटी आपको मिल रही है या फिर कैसे एक स्टेबिलिटी सिक्योरिटी आए आप उस पर फोकस करते हुए दिख रहे हैं। किसी अथॉरिटेटिव फिगर का या एल्डरली फिगर का एक ब्लेसिंग, सपोर्ट, कोऑपरेशन भी इस वीक आप लोगों के लिए रहता हुआ दिख रहा है। काफ़ी रिजिड, काफ़ी फिक्सेटेड होकर चीज़ों को कर रहे हैं, यानी कि जो भी ट्राइड एंड टेस्टेड तरीके हैं उसी हिसाब से चीज़ों को करना चाह रहे हैं, which is you know very good. But in the process आप ख्याल रखें कि बहुत ज़्यादा स्टबन, बहुत ज़्यादा ज़िद्दी ना हो, क्योंकि देखिए will power determination जब पॉजिटिव तरीके से होती है तो हमें हमारा गोल, हमारा मकसद अचीव करने में हेल्प करती है, लेकिन जब ये बहुत ज़्यादा हो जाती है, टू मच हो जाती है, तो ज़िद और स्टबर्ननेस में बदल जाती है, जिसकी वजह से फिर हम परेशान होते हैं, अपने गोल अपने मकसद से परे होते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। अदरवाइज़ हेरोफेंट के हिसाब से प्रोफेशनल फ्रंट अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए डेविल रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को लेकर एक प्रेशर, एक टेंशन, एक स्ट्रेस आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए रीज़न, सर्कमस्टांसेस, सिचुएशन सबके लिए डिफर करेंगे, लेकिन डेविल का कार्ड कहीं एक बहुत ऑब्सेसिव एनर्जीज़ की बात करता है। जब हम ऐसी एक एनर्जी में आ जाते हैं ना कि बस ये चीज़ तो मुझे चाहिए ही चाहिए है, रिजिड हो जाते हैं, फिक्सेटेड हो जाते हैं, हम बिल्कुल भी you know give up करने के मूड में नहीं होते हैं। देखिए गिव अप ना करना बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन फिर से मैं कहूँगी ज़िद ही पकड़ लेते हैं और ओवर अटैच्ड हो जाते हैं किसी भी चीज़ से, तब फिर हम परेशान होते हैं। तो देखिए कहीं अगर हम देखें will power determination professional front में पॉजिटिव रहती हुई दिख रही है, लेकिन पर्सनल फ्रंट में काफ़ी नेगेटिव रहती हुई दिख रही है और बहुत एक स्टबन ज़िद वाली एनर्जीज रह सकती हैं, एक एडिक्शन किसी भी चीज़ की रह सकती है। अब देखिए ये सबके लिए डिफ़र करेगा, कुछ कैप्रिकॉन्स के लिए हो सकता है ये आपकी एनर्जीज़ हैं, आप किसी चीज़, इंसान, सिचुएशन, आउटकम को लेकर बहुत अटैच हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा ऑब्सेसिव पोजेसिव हो रहे हैं और एक एडिक्शन भी रह रही है। एडिक्शन सिर्फ you know ड्रिंकिंग या फिर इस तरीके की चीज़ों की नहीं होती है। हम अपने काम को लेकर भी एडिक्ट हो जाते हैं, हमें लगता है कि हमें बस काम ही काम करना है, या फिर हम इंसान को लेकर भी एडिक्ट हो जाते हैं, उनकी भी हमें एडिक्शन हो जाती है। और एडिक्शन किसी भी चीज़ की हो, चाहे वो पॉजिटिव चीज़ की हो, वो गलत होती है। तो इस वीक अगर आप इन्हीं चीज़ों को चेक करके करेक्ट करते हैं, थोड़ा सा सरेंडर मोड में रहते हैं, थोड़ा सा फ्लेक्सिबल रहते हैं, थोड़ा सा आप कर्म करें लेकिन फल की इच्छा ना करें, तो आप इस वीक को पर्सनल फ्रंट में बेटर कर पाएंगे। और अगर आप पाएँ कि भाई आप ओवर कंट्रोलिंग, डोमिनेटिंग किसी भी चीज़ को इंसान को लेकर हो रहे हैं, इसको चेक करके करेक्ट करें। एंड ऑल्सो अगर आपको लगे कि कोई इंसान आपको कंट्रोल कर रहे हैं, डोमिनेट कर रहे हैं, तो वो भी आप अलाउ ना करें। एंड फिर से देखिए इन चीज़ों का ख्याल रखेंगे, ये वीक ठीक जाएगा, नहीं तो फिर थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए जुपिटर का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एस ऑफ वॉन्ड्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट, मोटिवेशन रहती हुई दिख रही है। जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है, आप बहुत ही एक्साइटमेंट के साथ उस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव लेते हुए दिख रहे हैं। ग्रोथ प्रोग्रेस या तो हो रही है या फिर कैसे ग्रोथ प्रोग्रेस आए आप उस पर फोकस कर रहे हैं। एंड किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की एंडिंग बिगनिंग भी रह सकती है, जो कि अगेन एक हैप्पीनेस, जॉय, एक्साइटमेंट आपके लिए लाती हुई दिख रही है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, ये एंडिंग बिगनिंग सबके लिए डिफर करेगी, कुछ के लिए बहुत ही छोटी मोटी हो सकती है, कुछ के लिए बड़ी रह सकती है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टॉवर रिवर्स का कार्ड है, और ये कार्ड कहता है कि स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में या तो किसी इमोशन, फीलिंग, सेंटीमेंट को आप बहुत ज़्यादा सप्रेस कर रहे हैं। अब देखिए ये फीलिंग, सेंटीमेंट, इमोशन सबके लिए डिफर करेगा, कुछ के लिए गुस्सा हो सकता है, कुछ के लिए प्यार हो सकता है, कुछ के लिए कोई भी और चीज़ हो सकती है, और ये कहीं बहुत आपको फ्रस्ट्रेट कर रही है, बहुत परेशान कर रही है। देखिए मैं हमेशा प्रेशर कुकर का एग्जाम्पल देती हूँ। जब हम खाना प्रेशर कुकर में बना रहे होते हैं तो भी थोड़ी थोड़ी स्टीम रिलीज़ हो रही होती है, और जैसे ही किसी भी रीज़न की वजह से वो स्टीम रिलीज़ होना बंद हो जाए तो प्रेशर कुकर फट जाता है। और ऐसे ही हम भी फट जाते हैं जब हम अपनी फीलिंग्स, इमोशंस को नहीं वेंट आउट करते हैं। तो अगर आप भी ऐसा कर रहे हैं ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें। और दूसरी बात, कुछ के लिए हो सकता है आपको लग रहा है बड़ी रिस्ट्रिक्शंस हैं, बड़ी लिमिटेशंस हैं, आप जो करना चाहते हैं नहीं कर पा रहे हैं, जो कहना चाहते हैं नहीं कह पा रहे हैं। तो देखिए, अगर ये चीज़ आपको परेशान कर रही है तो आपने इसको चेक करके करेक्ट करना ही करना है, आपने इसका कोई ना कोई सोल्यूशन निकालना ही निकालना है। क्योंकि जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, बहुत टाइम तक अगर आप इन्हीं रिस्ट्रिक्शंस में, लिमिटेशंस में रहेंगे, अपने आप को सप्रेस करेंगे तो फिर एक दिन फट जाएंगे और फिर बड़ी ख़राब सिचुएशन हो जाती है जिसको ठीक करना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। तो पहले से ही थोड़ी-थोड़ी सी स्टीम रिलीज़ करते रहें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए the moon का कार्ड है, इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।